प्यारे डेश्वासियों, नमस्ते हम केवल कहते ही नहीं हैं, बलकि करके भी दिखाते हैं हमें बताते हुए बड़ा गर्व महसूस हो रहा है कि पेट्रोल की तरह हैं, डीजल को भी केवल चार महीनों में मुझे पता है, आपको आश्चर्य हो रहा होगा, और भरोसा भी नहीं हो रहा होगा केवल चार महीनों में डीजल को सोके आगड़े से पार पहुचाया है सबका साथ, सबका विकास यही हमारा ध्येय है, और इसके लिए हम प्रतिबद भी है साथियों, आपके मन में यह सवाल जरूर आता होगा कि तेल के दामों में इतनी बढ़ोत्री कैसे हो रही है आपका सवाल बिलकुल जायज है मेरा बहुत पहले से सपना था कि जनता के पास खुद का तेल हो आर इसलिए आज जब तेल के दामों में इतनी बढ़ोतरी हो रही है मैं देख रहा हूँ कि देश की जनता का खुद का तेल निकल रहा है आर इसलिए केवल पैट्रोल डीजल ही नहीं हमने अन्य तेल के दामों में भी बढ़ोतरी की है साथियों ये समय का पहिया है निरंतर बढ़ता रहता है पहिये जे मुझे याद आया मैं जब ट्रेन में चाए बेचा करता था एक बेल गाड़ी को मैं देखा करता था उसको आगे बढ़ाने वाले उसके दो पहिये होते थे ये देश भी एक गाड़ी की तरह है पैट्रोल और डीजल भी दो पहियों की तरह है और उसका बेल कोन है ये बताने की मुझे आप सकता नहीं है साथियों कई लोग तो फिर भी कहेंगे कि देश तो फिर बेल गाड़ी की रफ्तार से आगे बढ़ेगा साथियों हम तो भाया बुलेट ट्रेन की रफ्तार से भी आगे बढ़ा सकते हैं लेकिन मुझे जरा आप बताईए जितने बुलेट ट्रेन में पहिये होते हैं आप उनके लिए तैयार हैं क्या साथियों कई लोग मुझ से पूछते हैं कि ये भाव कब कम होंगे मेरा यही कहना है कि जिस प्रकार से तेल के भाव को मैंने भाव देना कम किया है आप भी बस भाव देना कम कर दीजिए बहुत बहुत धन्यवाद सब्सक्राइब करने के लिए भी आपको कहना पड़ेगा क्या